नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
JSSC ने रद्द की 5 केंद्रों की परीक्षाएं। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने 29 अक्टूबर को आयोजित नगरपालिका सेवा संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के 5 परीक्षा केंद्रों की परीक्षाएं रद्द कर दी है। आयोग ने माना है कि 5 केंद्रों की कुछ पालियों की परीक्षा में कुछ प्रश्न पत्रों के मुद्रण में त्रुटियां होने और परीक्षा सामग्री कम होने की सूचना मिली है। इस आधार पर इन केंद्रों की कुछ पालियों की परीक्षा रद्द किया जा रहा है। आयोग ने इन केंद्रों की संबंधित पाली की परीक्षा फिर से आयोजित करने का निर्णय लिया है। आयोग ने Ranchi के संत पॉल कॉलेज के परीक्षा केंद्र की तृतीय पाली में आयोजित गणित व सामान्य ज्ञान विषय की परीक्षा व संत थॉमस स्कूल Ranchi में तृतीय पाली में आयोजित सामान्य ज्ञान की परीक्षा को रद्द किया है। वहीं जमशेदपुर के रैली व्यू स्कूल और विद्या भारती विद्यालय में द्वितीय पाली में आयोजित नागपुरी विषय के साथ साथ धनबाद के DAV public school में प्रथम पाली में आयोजित भाषा ज्ञान विषय की परीक्षा को रद्द किया है। Jharkhand महिला एशियन चैंपियंस ट्रॉफी भारत की लगातार पांचवी जीत। भारतीय महिला हॉकी टीम ने Ranchi के मरांग गोम के Jaipal Singh Munda Astroturf hockey stadium में जारी Jharkhand महिला एशियन चैंपियंस ट्रॉफी में गुरुवार को कोरिया को 5-0 से हरा दिया और अपनी लगातार पांचवी जीत दर्ज कर ली है। मेजबान भारत के लिए सलीमा टेटे ने छठे और 36वें मिनट में, जबकि नवनीत कौर ने भी 36वें मिनट में गोल किए हैं। उनके अलावा वंदना कटारिया ने 49वें मिनट में टीम का चौथा गोल किया। वहीं नेहा ने 60वें मिनट में पांचवा गोल दागा। भारत ने 5 मैचों में लगातार 5 जीत के साथ 15 अंक लेकर अंक तालिका में नंबर 1 पर रहकर ग्रुप चरण में अपने अभियान को समाप्त किया है। आपको बता दें कि गुरुवार को Jharkhand के राज्यपाल CP Radhakrishnan hockey stadium पहुंचे और भारत कोरिया मैच का आनंद लिया। माननीय राज्यपाल श्री CP Radhakrishnan Marangom के जयपाल सिंह मुंडा एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम Ranchi में आयोजित Jharkhand महिला एशियन चैंपियंस हॉकी ट्रॉफी में भारत बनाम कोरिया का मैच देखने पहुंचे तथा खिलाड़ियों का उत्साहवर्धन किया। नौकरी के नाम पर मांगा घूस तो भेजेंगे जेल, Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने गुरुवार को नवनियुक्त 66 पशु चिकित्सकों को नियुक्ति पत्र सौंपा। इस दौरान उन्होंने कहा है कि उनकी सरकार राज्य के मूल आधार को मजबूत करने में जुटी है। विपक्ष को भ्रष्टाचार दिखता है, राज्य में किसी भी नियुक्ति में कोई धांधली और भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारी सरकार ने सख्त कानून बनाया है, किसी भी नियुक्ति में किसी भी स्तर पर धांधली और भ्रष्टाचार की बात सामने आएगी तो संबंधित संस्था और पदाधिकारी जेल में होंगे।
मुख्यमंत्री कृषि पशुपालन व सहकारिता विभाग की ओर से Jharkhand मंत्रालय में आयोजित नियुक्ति पत्र वितरण समारोह को संबोधित कर रहे थे। सीएम ने मंच से ही पशु चिकित्सकों से पूछा कि क्या आपसे किसी ने नौकरी के लिए घूस लिया है? अगर लिया है तो उसका नाम बताए, वह जेल में होगा। Cm Hemant ने दिवाली मेले का किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने गुरुवार को आर्मी मैदान मोराबादी में जेसवा के 5 दिवसीय दीपावली मेले का उद्घाटन किया। समारोह को संबोधित करते हुए उन्होंने इस मौके पर सभी को आगामी पर्व त्योहारों के लिए बधाई और शुभकामनाएं दी। कहा कि जेसवा सिर्फ एक संस्था नहीं है, इस संस्था का हमेशा से ही सामाजिक सरोकार रहा है। अपने गठन के वक्त से ही यह अपने सामाजिक दायित्वों का निर्वहन करते आ रही है। आज हर किसी को इस संस्था से प्रेरणा लेकर अपने सामाजिक सरोकार को निभाने के लिए आगे आना चाहिए। मुख्यमंत्री ने कहा है कि जेसवा के द्वारा पिछले कई वर्षों से दीपावली मेले का आयोजन होता आ रहा है। दरअसल यह सिर्फ एक मेला नहीं, इसके कई मायने और कई आयाम हैं। Jharkhand के पुलिसकर्मी ने अपने हथियार से खुद को गोली मारी। सिमडेगा जिले के कोलेबिरा थाना में पदस्थापित एक पुलिस के जवान ने अपने ही हथियार से गोली मारकर आत्महत्या कर ली। घटना को लेकर मिली जानकारी के अनुसार थाना में पदस्थापित सत्यजीत कच्छप नामक पुलिस का जवान प्राइवेट कार से बाजार की ओर जा रहा था। इसी क्रम में एक बाइक कार की चपेट में आ गई। बाइक कार की चपेट में आने के बाद कार चालक ने तेजी से कार भगाना शुरू कर दिया। उससे आक्रोशित ग्रामीणों ने बाइक से कार का पीछा किया। ग्रामीणों ने कार को रोकने पर विवश कर दिया। कार रुकते ही पुलिस के जवान और चालक सहित ग्रामीणों के बीच नोकाझोंकी शुरू हो गई। इसी क्रम में पुलिस के जवान सत्यजीत कच्छप ने फायरिंग कर दी, जिसके बाद पुलिस के जवान पुलिसकर्मी सत्यजीत को गाड़ी में बिठाकर थाने ले जा रहे थे। इसी बीच उसने अपने हथियार से गोली मार ली। सरकार आपके द्वार के लिए 8 फोकस क्षेत्र तय। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश पर राज्य में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का तीसरा चरण 15 नवंबर से 29 दिसंबर तक चलेगा। सरकार के 4 वर्ष पूरा होने पर आयोजित होने जा रहे इस कार्यक्रम की रूपरेखा को अंतिम रूप दे दिया गया है। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की ओर से विस्तृत कार्यक्रम गुरुवार को सभी विभागों और उपायुक्तों को भेज दिया है। कार्यक्रम के अंतर्गत पंचायत स्तर पर शिविरों का आयोजन कर राज्य सरकार के विभिन्न लोक कल्याणकारी योजनाओं का अधिकाधिक लाभ शिविर में ही लोगों को उपलब्ध कराने का प्रयास किया जाएगा। यह भी कोशिश की जाएगी कि अर्हता प्राप्त व्यक्ति योजना के लाभ से वंचित नहीं रहें। Jharkhand इंटरमीडिएट परीक्षा की प्रक्रिया स्थगित। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने Jharkhand इंटरमीडिएट स्तर कंप्यूटर ज्ञान व कंप्यूटर में हिंदी टंकन अर्हता धारक पद के लिए संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 की प्रक्रिया स्थगित कर दी है। इसके लिए गुरुवार से ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरे जाने थे, लेकिन आयोग ने अपरिहार्य कारण बताते हुए इसकी प्रक्रिया अगले आदेश तक के लिए स्थगित कर दी।
इससे पहले इस परीक्षा के लिए 20 अक्टूबर से ही ऑनलाइन आवेदन भरे जाने थे, लेकिन JSSC ने इसकी 2 नवंबर से आवेदन लेने की तिथि बढ़ा दी थी। बता दें, Jharkhand इंटरमीडिएट स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के जरिए सरकारी पॉलिटेक्निक संस्थानों, औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों सहित विभिन्न कार्यालयों में निम्न वर्गीय लिपिकों के 836 पदों पर नियुक्ति और नगर विकास विभाग में आशु लिपिकों के 27 पदों पर नियुक्ति होनी है। रामलला के दर्शन के लिए अयोध्या जाएंगे Jharkhand के 3 लाख परिवार। अयोध्या में बन रहे भगवान राम के मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम 22 जनवरी 2024 को होना है। उसके बाद रामलला के दर्शन के लिए आम लोगों को निमंत्रण देने की योजना विहिप ने बनाई है। Jharkhand के 3 लाख परिवारों तक पहुंचने के लिए 1200 टोली का गठन किया जाएगा। ये ऐसे परिवार होंगे जिन्होंने वर्ष 2021 में राम मंदिर निर्माण में बढ़ चढ़कर सहयोग किया था। बता दें, इस संबंध में Ranchi के प्रदेश कार्यालय में हुई बैठक के बाद विहिप के प्रांत मंत्री वीरेंद्र साहू ने कहा है कि 5 नवंबर को अयोध्या में अक्षत मिलेगा, जिसे निमंत्रण के रूप में लोगों को घर घर जाकर देना है। पहली बार सरकारी स्कूलों के बच्चों की कला प्रदर्शनी का होगा आयोजन। बच्चों की कलाकृतियों से सजा राजधानी Ranchi का आड्रे हाउस यह बताने के लिए काफ़ी है कि Jharkhand के स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे कितने हुनरमंद हैं। शिक्षा विभाग पहली बार सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों के बच्चों द्वारा बनाई गई कलाकृतियों की प्रदर्शन लगा रहा है, जिसका उद्घाटन 3 नवंबर को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन करेंगे। बता दें, 3 से 5 नवंबर तक आयोजित इस कला प्रदर्शनी सह बिक्री कार्यक्रम में राज्य के सभी 24 जिलों के बच्चों द्वारा बनाई गई लगभग 1000 कलाकृतियां प्रदर्शित की जाएंगी। Jharkhand की हॉकी खिलाड़ी रोपनी कुमारी को मिला रेलवे Ranchi में नौकरी का ऑफर। जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम के सदस्य Jharkhand की बेटी रोपनी कुमारी को दक्षिण पूर्व रेलवे Ranchi ने जॉब का ऑफर दिया है। रोपनी जूनियर वर्ल्ड कप के लिए बेंगलुरु में चल रहे भारतीय जूनियर महिला हॉकी टीम के राष्ट्रीय कैंप में शामिल हैं। यह किसी भी खिलाड़ी के लिए बड़ी उपलब्धि है, इससे उनका मनोबल बढ़ेगा। विगत 4-5 वर्षों में Jharkhand की आधा दर्जन से अधिक महिला हॉकी खिलाड़ियों को रेलवे ने नौकरी दे दी है। Jharkhand में 3 और 4 नवंबर को गरज के साथ बारिश। Jharkhand में 3 व 4 नवंबर को बारिश के आसार हैं। 3 नवंबर को राज्य के कुछ स्थानों पर गरज के साथ हल्की बारिश की संभावना है। वहीं 4 नवंबर को राज्य के उत्तर पूर्वी एवं दक्षिण पूर्वी भागों में कहीं कहीं गरज के साथ हल्के दर्जे की बारिश हो सकती है। इसके बाद सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में आसमान साफ रहेगा। राजधानी Ranchi और उसके आसपास के इलाके में 3 नवंबर को आंशिक बादल छाए रहेंगे, गरज के साथ बारिश की भी संभावना है। वहीं 4 नवंबर को आसमान में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। इसके बाद सुबह में कोहरा या धुंध और बाद में मौसम साफ रहेगा।
खूंटी की हॉकी खिलाड़ी निक्की प्रधान के गांव में मैच का प्रसारण। Jharkhand की राजधानी Ranchi में महिला एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का रोमांच चरम पर है। राजधानी के मोराबादी मैदान में मैच खेले जा रहे हैं। शहर में मैच लाइव देखने के लिए लोगों की भीड़ काफ़ी उमड़ रही है। इसके अलावा प्रदेश के ग्रामीण इलाकों में भी हॉकी रोमांच देखा जा रहा है, क्योंकि सरकार के द्वारा ग्रामीण इलाकों में मैच का सीधा प्रसारण किया जा रहा है। खासकर भारतीय टीम में शामिल हॉकी खिलाड़ियों के गांव में HED van के माध्यम से मैच दिखाए जा रहे हैं। लाइव मैच को देखने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ रही है। ग्रामीण इलाकों में इसको लेकर लोगों में काफ़ी उत्साह भी है। प्रधानमंत्री के दौरा को लेकर उतावला होने की जरूरत नहीं, Cm Hemant. दीपों का त्यौहार दिवाली आने में भले ही अभी वक्त हो, मगर इसको लेकर रौनक शुरू हो गई है। बाजारों में जहां दीपोत्सव की तैयारी शुरू हो गई है, वहीं हर वर्ष की भांति इस बार भी Jharkhand के जेसवा की ओर से दीपावली मेला की शुरुआत की गई। बता दें, Ranchi के मोराबादी स्थित आर्मी कैंप में आयोजित 5 दिवसीय दीपावली मेला का उद्घाटन मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने किया। जेसवा दीपावली मेला में पहुंचे मुख्यमंत्री ने इस दौरान मेला में लगे स्टॉलों का भ्रमण किया और लोगों को दीपावली की बधाई दी। इस मौके पर मीडिया कर्मियों द्वारा पीएम मोदी के प्रस्तावित Jharkhand दौरे पर पूछे जाने पर मुख्यमंत्री ने कहा है कि इसमें उतावला होने की जरूरत नहीं है। देश के प्रधानमंत्री हैं, कभी भी जा सकते हैं। देश में क्या वे विदेश भी जा सकते हैं। वहीं जब मुख्यमंत्री से यह कहा गया कि 2024 के चुनाव को लेकर पीएम का दौरा अहम माना जा रहा है, तो उन्होंने कहा है कि देश में चुनाव हमेशा होता रहता है। फसल राहत के लिए कृषक मित्र कराएंगे रजिस्ट्रेशन। Jharkhand राज्य फसल राहत योजना को लेकर प्रखंड कार्यालय परिसर स्थित एटिक भवन सभागार में बुधवार को कृषक मित्रों एवं कोऑपरेटिव लैंप्स के सहायक प्रबंधकों की बैठक हुई। बैठक में Jharkhand राज्य फसल राहत योजना का लाभ संबंधित किसानों को समय पर दिलाने के लिए पंजीकरण कराने से संबंधित जानकारी दी गई। प्रभारी प्रखंड कृषि पदाधिकारी आशीष रंजन ने कहा है कि प्रखंड की विभिन्न ग्राम पंचायतों में संचालित प्रज्ञा केंद्र के माध्यम से किसानों के आवेदन का पंजीकरण कराना है। उन्होंने कहा है कि यह योजना मुख्य रूप से किसी भी प्राकृतिक आपदा और प्राकृतिक दुर्घटनाओं के कारण फसल को होने वाली क्षति की स्थिति में कृषकों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए सरकार द्वारा लाई गई है। तेज रफ्तार कार ने कई लोगों को मारा धक्का। Ranchi के अरगोड़ा में तेज रफ्तार कार ने कई लोगों को धक्का मार दिया है। इससे कई लोग घायल हुए हैं। वहीं घटना के बाद कार चालक फरार हो गया है। पुलिस ने कार को जब्त कर ली है। बता दें, राजधानी के अरगोड़ा थाना क्षेत्र के पीपरटोली में एक अनियंत्रित कार ऑटो स्कूटर सवार समेत कई लोगों को चपेट में लेते हुए एक दुकान में जा घुसी। इस घटना में आधा दर्जन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जबकि कुछ लोगों को मामूली चोट भी आई है। पुलिस ने कार जब्त कर लिया है। धन्यवाद।